Assalamualaikum friends, मैं हूँ आपका tax दोस्त और tax host Anthony Williams और आप देख रहे हैं tax दोस्ती reporting videos आज है 30th of September 2019 और yes, date extend हो गई है last date for filing of income tax return tax year 2019 के लिए 31st October 2019 हो गई है और October 2031, 2019 तक आप अपनी tax return for tax year 2019 file कर सकते हैं और हमें कैसे पता है कि date आगे जानी थी क्योंकि tax year 2018 में हम help करते रहे ये video आप देख सकते हैं और अब आपके पास एक महीना है अपनी tax return file करने का और yes, Islamabad का phone number यहां दिया था आप I am very proud to announce के हमने tax दोस्ती का center इसलामबाद में भी open हो चुका है और आप जो है अगर F8 मरकज जाते हैं, F8 मरकज इसलामबाद तो office number 12, second floor, al-babar center में आप tax दोस्ती center में walk-in कर सकते हैं लेकिन एक disclaimer छोटा सा के अगर आप expect कर रहे हैं के वहां जाके आपको free advice मिलेगी तो free advice आपको और आपको paid services अवेल करनी पड़ेंगी चाहे वो advice की सुरत में हैं चाहे वो tax filing की सुरत में हैं तो कल आप जा सकते हैं, इसलामबाद में F8 मरकज हमारा tax दोस्ती center इसलामबाद क्योंकि लहूर में तो आप website पे देख सकते हैं, यह जो ख्याबाने एक बाल है, packages mall और Y block के दर्मियान DHA phase 3 लहूर में यहां मैं available होता हूँ, Anthony Williams आपका tax host और tax दोस्त और आप blog पर यह update थोड़ी देर में आ जाएगा, वहां भी देख लें, आप share कर सकते हैं और अगर subscribe करें तो email में भी आपको यह latest update आएगी, तो एक महीने का मजीद time मिल गया है individuals को, चाहे वो business है, चाहे वो salary है, चाहे वो association of persons यानि partnership businesses है, और हमें कैसे authentically पता है, वो आप fbr.gov.pk की website पर जाएंगे, तो home पे नीचे आप order और circular में जाएंगे, तो circular number 14 जो extension है, आपको बताएगा कि tax year 2019 की date 30th September 2019 last थी, लेकिन जो अपनी income tax return यानि 114 या statement of final taxation 115 फाइल नहीं कर सके थे, इस date तक, वो 31st October तक, हर वो individual, चाहे वो salary day business है, या association of person, जिसमें partnership वगएरा business आता है, या ऐसी companies, जिनके special year होते हैं, वो भी 31st October 2019 तक कर सके थे, अगर आप company है, private limited है और आपका year ending 30th June है 2019, तो फिर ये deadline आपके लिए नहीं है, आपकी deadline 31st December 2019 है, लेकर audit वगएरा start कर वा ले, तो इस तरीके से tax दोस्ती के through, आप tax दोस्ती सेंटर इस्लामबाद जा सकते हैं, paid services है, आपको अगर ये जो statement है, 114 और 115 के बारे में सीखना है, तो ये हमारे free resources हैं, regarding कि आप अपनी tax filing कैसे करेंगे, withholding क्या है, FTR वाली जो है, वो section 115 है, और normal tax return जो है, वो section 114 है, तो इन वीडियोस को देखने के बाद आप सीख सकते हैं, मुझे खुशी है कि बहुत सारे लोगों ने खुद tax filing स्टार्ट किये, बड़ी अच्छी बात ह अगर आपकी simple tax return है, आप खुद file करें, hopefully हम भी एक government ने एक salary person के लिए visit app भी मना दिया है, जिसके थूँ वो filing कर सकते हैं, और मैं आपके साथ share करना चाहता हूँ कि date extend हो गई है, और हमें बहुत queries कराची से आती थी, तो third tax दोस्ती center कराची में भी इन्शाला open होगा, target है हम after October, तो ये deadline मजीद भी, मेरा तो experience है, extend होती है, लेकिन आप इस deadline को meet करें, अपनी tax filing हमारे थू, consultants के थू या खुद करते हैं, तो इस date से पहले कर लें, मैं हूँ आपका tax दोस्त और tax host, Anthony Williams, tax दोस्ती is the easiest way to enter and stay in the tax debt of Pakistan, तो एक महीने की date आगे हो गई है, आप आप लहौर के अलावा जिस जो ये number आ रहा है, आप Islamabad tax center, tax दोस्ती center जा सकते हैं, और कराची में जल third tax दोस्ती center open होगा, और वहां भी आप charter accountants, advocates और अच्छे professionals के साथ interact करके, अपने tax matters, जो सिरफ आपकी tax return तक limited नहीं है, बलकि आपकी wealth management, आपकी financial management और अगर आप business कर रहे हैं, तो other taxes ज जो है advice, consulting और resource persons available हैं, बाकी YouTube channel पे आप FBR और और department से related देख सकते हैं, आज है 30th of September 2019, date जो है extend हो चुकी है till 31st of October 2019 for filing, जिसका मतलब है कि आपको penalty नहीं charge होगी अगर आप इस date तक file करेंगे, अगर ये date last date बन जाती है, अगर मैं इसले कह रहा हूँ क्योंकि ये में भी मजीब इक stand हो, लेकिन कोशिश करें कि 31st October तक आप filing कर लें, अगर नहीं करेंगे और वो date 31st October पे खतम होगी, तो उसके बाद अगर आप file करेंगे और active taxpayer list पर आना चाहेंगे, तो आपको 1000 penalty पे करनी पड़ेगी in case of individuals, आपको जो है, 1000 in case of individuals, अगर AOP है तो 10,000 और active taxpayer list पे आना होगा, तो इसलिए ये date और भी important है, अपने documents वगरा जमा करें, in order करें, अगर आपको कोई help चाहिए है, तो ये हमारी downloadable checklist है, for salurated persons, जो pensioners पे भी apply होती है, और ये business individuals और IT freelancers और startups पे ये list अप्लाई होती है, इसमें ना सिर्फ वो documents हैं, जिससे आपने अपनी income और expense declare करने है, बलकि वो beneficial documents भी हैं, जिससे आप बहुत सारे taxes जो आप से deduct हुए हैं, during the year, जो आपके favor में, आप claim back कर सकते हैं, कम असकम वो adjust कर सकते हैं, आप अपनी tax liability के against, इस साल tax year 2019 में, और going forward tax year 2020 में, tax year 2019 के एक और खास बात कि इस साल tax rates बहुत कम है, 12,00, तक 2000 रुपए पूरे साल का tax है, 24,00, जो कमा रहे हैं, उन्होंने सिर्फ 60,000 पेकन है, as compared to previous years में, ये tax rates बहुत ज्यादा थे, जो 24,00, कमा रहे थे, उनको कम असकम, 2-3,00, रुपए tax देना पड़ता था, लेकिन फिर ये tax year 2020, जो इस पर चल रहा है, ये rates upward revised हैं, लेकिन tax year 2019 में enjoy करें, कि आपको कम tax rates देने पड़ें, अपनी tax return फाइल करें, tax return फाइल करते हुए, हमारी videos आप जरूर देखें, जैसे हमारे blog के ओपर ये जो videos हैं, आखरी दो, ये खास तोर पे actual जो मेरी tax return है, उसको explain करती है, कि आपने कैसे fill करना है, और कुछ important points, जो नए finance act 2019 में आये थे, ये द उसके लावा और बहुत सरी information, जो हम weekly आपको इस tax दोस्ती website और tax दोस्ती YouTube चैनल पर देते हैं, तो I hope कि आपने अगर tax filing कर ली है, तो congratulations, और अगर आप tax filing करना चारे हैं, first time या आप previous years कर चुके हैं, और आप अच्छी advice चारे हैं, और अच्छा professional काम चारे हैं, तो फिर आप tax दोस्ती center Lahore, tax दोस्ती center Islamabad, या फिर very soon tax दोस्ती center Karachi विजट कर सकते हैं, मैं हूँ आपका tax दोस्त और tax host Anthony Williams, thank you very much.